क्या आप एक फिल्म और विडियो एडिटर हैं और आप आस्ट्रेलिया में काम करने, रहने या स्टडी करने के इचुक हैं। अगर हाँ, तो ये विडियो आपके लिए है। इस विडियो में, हम आपको आस्ट्रेलिया में Film और विडियो एडिटर के Career Scope और Profile से जुडी महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में बताने जा रही हैं। इस विडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप description में दिये गए Link पर क्लिक करें। फेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राश्ट्रिय इमिग्रेशन चैनल A to Z Immigration Updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत है. औस्रेलिया में Professionals के लिए Skills और Career Scope पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर है. इस वीडियो में हम Film और वीडियो एडिटर से एक Australia I Amplier की Job Profile से समबंधित अपैक्शाओं के बारे में जानेंगे. हम फिल्म और विडियो एडिटर के लिए उप्यूप्तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे यहां फिल्म और विडियो एडिटर को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं हम फिल्म और वीडियो एडिटर के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यूनतम एडियूकेशन और एक्सपिरियंस की जरूरतों को भी देखेंगे हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए skill, level, license और registration की क्या जरूरते हैं हम फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्य आयू वर्ग पर भी चर्चा करेंगे करंट जॉब ओपनिंग्स, पिछले पांच सालों का अनालिसिस, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन्स और करियर स्कोप भी इस विडियो में चर्चा का विशय रहेंगे हम फिल्म और विडियो एडिटर के औसतन सापताहिक वकावर्ज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे विडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग वीजा ओप्शन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनेंट रेजिडिनसी पाने और इस प्रोफाल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा ओप्शन्स तो पूरी जानकारी पाने के लिए विडियो के अंग तक हमारे साथ बने रहे अब आपका और समय न लेते हुए आए शुरू करते हैं चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके प्रोफाल दिस्क्रिप्शन पे उस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुल्जा हुआ प्रोफाल डिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक कोड के द्वारा नामांकित किया जाता है इस कोड को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation या ANZSCO कोड कहा जाता है यह ANZSCO कोड आपको किसी भी प्रोफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉप रोल के बारे में जानकारी देता है उस्ट्रेलिया की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in Codes के रिचता है और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर Evaluate और Revise किया जाता है तो चलिए अब आपके व्यवसाई के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल का ANZSCO Code 212,314 है ABS के ओरिजिनल कॉंटेंट की Authenticity को बरकरार रखने के लिए Profile Description और कुछ दूसरे तत्यों को हम यहाँ इंगलिश भाषा में ही देखाएंगे ताकि उनकी Originality और Integrity बनी रहे फिल्म और विडियो एडिटर मेक्स और इंप्लिमेंट्स एडिटोरियल देसिजिजिन रिगार्डिंग मूड, पेस and climax of films, टेलिविजिन प्रोग्राम्स, विडियो प्रोडक्शन्स और कमेर्शल्स आस्ट्रेलिया में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं जहां आपके प्रोफाइल के कैंडिडेट्स के लिए रोजगार के अच्छी अवसर हैं आएए एक बार कुछ जरूरी जॉब सेक्टर्स और इंडस्ट्रीज पर नजर डालते हैं फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल पर काम करने वाले ज्यादतर कैंडिडेट्स मुख्य रूप से इंफर्मेशन मीडिय और टेलिकम्यूनिकेशन्स, प्रोफेशनल, साइन्टिफिक और टेक्निकल सर्विसेज और आर्ट्स और रीक्रियेशन सर्विसेज में कार्य रथ हैं आस्ट्रेलिया में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से एंप्लोयस की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं और आपका स्किल लेवल ऑस्ट्रेलियन ब्यूरो अव स्टिस्टिक्स के हिसाब से तै होता है एक फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल पर काम करने के लिए आपके पास बाचलर डिग्री या बराबर की अन्य योगता ज़रूरी है और फिल्म और विडियो एडिटर का स्किल लेवल एक है, औस्ट्रेलिया और न्यूजीलेंड के हिसाब से इस ग्रुप के जॉब लेवल में बाचलर डिग्री और हायर क्वालिफिकेशन की जगहा पर आपका तीन से पांच वर्ष का संबंधित एक्सपीरियंस भी काम आ सकता है, अन्य कुछ मामलों में आपको एक्सपीरियंस के साथ ओन जॉब ट्रेनिंग की जरूरत भी हो सकती है, अगर आप आस्ट्रेलिया में स्किल्ड इमिग्रेशन विजा के लिए एप्लिकेशन फाइल करते हैं तो आपको माइग्रेशन स्किल्स असेस्मेंट की जरूरत रह थार असेस्मेंट बॉडी का अपना अलग असेस्मेंट प्राइटेरिया और एक्सपीरियंस की अलग अलग जरूरते होती हैं, अगर आप फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल पर स्किल्स असेस्मेंट फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष एक्सपीरियं इससे अलग हो सकती है आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज़्यादा हिस्सेदारी है Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके प्रोफाइल पर जॉब करने वाले लोगों का में एज ग्रूप 35 से 44 वर्ष है और औसतन आयू 40 साल है जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है तो आईए अब आपके प्रोफाइल में पूरुश तथा महिलाओं की जैन्डर रेशियो पर नज़र डालते हैं फिल्म और विडियो एडिटर में महिलाओं का 24 तशमलव 3 प्रतिशत हिस्सा है आस्ट्रेलिया में ज्यादातर प्रोफाइल में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर स्किल्ड वरकर्स फुल्टाइम या पार्टाइम बेसिस पर काम करते हैं फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंडो के हिसाब से तैग किया जाता है अगर हम आपके प्रोफाइल की बात करें तो फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल के 24.3 लोग फुल टाइम काम करते हैं इस फील्ड में फुल्टाइम काम करने वालों के लिए हफ़ते में एवरेज काम करने का टाइम 49.00 घंटे हैं. जॉब ओपनिंग्स की गिंती, कमपनी टर्नोवर और एम्पलॉइमेंट ग्रोथ के उपर निर्भर करती है. पिछले पांच सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपेक्टेड जॉब ओपनिंग्स 5000 हैं. फिल्म और विडियो एडिटर के केस में यह गिंती औसतन सत्र पर है. ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी वृद्धी दर प्राप्ट कर सकता है. अस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉडी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत होती है. अगर हम फिल्म और विडियो एडिटर के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेज में ज़रूरत नहीं है. अब हम सबसे महत्वपून फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टडी करेंगे. अस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है. ABS के हालिया सवे के मुताबिक, फिल्म और विडियो एडिटर का ओसतन सापताहिक वेतन, टैक्स डिड़क्शन से पहले 1411 AUD है, जिसमें से आपके सालरी स्लैब के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है. अगर आप किसी भी स्ट्रीम में permanent residency के लिए application फाइल करना चाहते हैं, तो process शुरू करने के लिए पहला कदम migration skill assessment है. इसके अलावा कुछ cases में, जैसे work permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद professional year शुरू करने के लिए आमतौर पर migration skill assessment के positive result की जरूरत होती है. Australia में विभिन profile categories के लिए अलग-अलग assessment bodies है. Film और video editor के लिए migration skill assessment, vocational education and training assessment services, VETASCSS के द्वारा की जाती है. अगले section में हम Australia में job के लिए apply करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी steps के बारे में चर्चा करेंगे. हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने job portal को भी देखेंगे. यहाँ आप अपने profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा options को देख सकते हैं. लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें subscriber target 50,000 challenge को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें. क्रिप्या अभी इस चैनल को subscribe करें और इस वर्ष के आंद तक 50,000 subscribers को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें. हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं, और अगर हमें इस विडियो पर 100 likes मिलेंगे, तो हम आपके लिए इस profile के PR प्रोसेस और visa filing पर एक detailed विडियो बनाएंगे. इसके इलावा हमें comment में ये जरूर बताएं, कि आप इस series में next विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं. क्या आप Australia में नौकरी के लिए online या offline apply करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल Australia में हैं या फिर India, Pakistan, Nepal या किसी अन्य जगह से भी किसी Australian job के लिए apply करना चाहते हैं, तो एक professional के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, job options धूनना तथा सही तरीके से job के लिए approach करना होता है. एक अच्छी Australian job प्राप्ट करने के सफर में कई जरूरी steps शामिल होते हैं जैसे कि Australian style resume बनाना, cover letter तयार करना, उच्छे job पॉटल खोजना, अपने sector की jobs के लिए online या offline apply करना तथा online, offline interviews के लिए तयारी करना. अपना bio data तथा resume तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि Australian employer वास्तव में आपसे क्या expect करता है. एक अच्छी तरह से तयार किया गया resume recruiter का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीदवारों से श्रेष्ट दिखा सकता है. सक्रिय भाशा, keywords और कुछ छोटे बद ले सकते हैं, या हमारी resume से संबंधित videos को देख सकते हैं, जिसमें Australian standards के हिसाब से एक perfect resume लिखने की जानकारी उपलब्ध है. Australia सरकार ने job active नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्ववयपी सेवा दी है. अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरिये, job active, employers और jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है. बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है. इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना CV भी साज़ा कर सकते हैं, जिससे आप direct employers और employment agencies के हमारे valuable network को आपके लिए उप्यूकत अफसर खोजने के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं. Adzuna, CareerOne, CareerJet और Indeed Australia, Australia में online नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है. इसके इलावा टॉप 15 job portals की एक detailed list भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी profile के लिए Australia में सबसे suitable employment का अवसर पाने के लिए online apply कर सकते हैं. अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्ध visa subclasses के बारे में संक्षेप में जानेगे. Australia में बहुत से pathway programs और visa subclasses हैं जिनके जरिये एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है. इन visa subclasses को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो है. Skilled migration visas, subclass 189 योग की permanent residency पाने की direct subclass है. State या regional nomination visas, subclass 190 और 491 यो state nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं. Permanent Residence, Skilled Regional, Visa subclass 191 और 887 योग की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं. Employer Sponsored Visas, subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी sponsorship या nomination के थ्रू PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं. Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visas, subclass 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी innovative idea योग की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं. कुछ specific targeted sectors के लिए Global Talent Visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है. इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं. हाला कि ये वीजा आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं. तो अगर आप देखना चाहते हैं कि फिल्म और वीडियो एडिटर के प्रोफाइल के लिए कौन से वीजा सब प्लास से स्खुले हैं, तो आप दिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें. आप फिल्म और वीडियो एडिटर के लिए प्र फाइलिंग पर बनी हमारी डेडिकेटड वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका टाइटल Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Film और वीडियो एडिटर है. इस सीरीज में आपको फिल्म और वीडियो एडिटर के लिए Permanent Residency फाइल करने की Step by Step जानकारी मिलेगी. वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में Study और सेटल होने के लिए उपलब्द Visa विकल्प और Visa सब काटेगरीज हैं. तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं. अगर आप एक स्टूडेंट हैं और फिल्म और वीडियो एडिटर बनना चाहते हैं तो आस्ट्रेलिया पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है. एक स्टूडेंट सबक्लास 500 के तहत अपना स्टूडी विजा फाइल कर सकता है. हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब class 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है जिसे post study work visa कहा जाता है अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर क्लिक करके expert advice ले सकते हैं इस video के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की video और जानकारी आपको पसंद आए है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपया हमारे channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस video को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूचताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे